Hello everyone, welcome to class number 24 of the topic MS Word. So आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे और एक नया टॉपिक के बारे में। सो, आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक होगा how can we create envelope using MS Word. MS Word को यूज करके अगर हम envelopes बनाना चाहते हैं तो वो envelopes हम कैसे बना सकते हैं msword को यूज करके, उसके बारे में आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन और जानते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। तो envelopes क्या है हम सब जानते हैं। जैसे कि अगर हमें किसी के पास कुछ लेटर्स भेजने हो या फिर कुछ इमरजेंसी पेपर्स भेजने हो तो वो हम उसको envelope में भर के भेजते हैं। तो वो जो envelope है उस envelope को हम कैसे msword को यूज करके इजीली बना सकते हैं, msword हमें envelope बनाने के लिए क्या फैसिलिटी प्रोवाइड किया है उसके बारे में आज के क्लास में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे मेन्यू बार में जो मेलिंग स्टेप है, मेलिंग स्टेप में सबसे पहले हमें लेफ्ट क्लिक करके वहां पे चले जाना है। मेलिंग स्टेप में जाने के बाद मेलिंग स्टेप में सबसे पहले वहां पे एक ऑप्शन होगा क्रिएट ग्रुप के अंदर envelopes का, मतलब envelopes क्रिएट करने का ऑप्शन हमें पहले से ही msword में प्रोवाइड किया गया होता है। तो उस envelopes ऑप्शन में लेफ्ट क्लिक कर देना है। envelopes ऑप्शन में लेफ्ट क्लिक करने के बाद उस envelope में हम क्या, मतलब फ्रॉम जो भेज रहा है उसका एड्रेस, जिसके पास हम भेज रहे हैं उसका एड्रेस, वो प्रोवाइड करने का फैसिलिटी वो हमें क्या करता है, वो हमें प्रोवाइड करता है ऐसे एक डायलॉग बॉक्स के द्वारा। तो वहां पे डिलीवरी एड्रेस, डिलीवरी एड्रेस मतलब क्या, हम जिसके पास भेजना चाहते हैं, मतलब टू, जिसके पास हम भेजना चाहते हैं उसको हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। ओके, टू, जिसके पास भी भेजना चाहते हो उसका नाम यहाँ पे लिखना है। ओके, उसके बाद रिटर्न एड्रेस में किसका एड्रेस लिखना है, रिटर्न एड्रेस में मतलब सपोज हमने लेटर किसी के पास भेजा, उसने लेटर को रिसीव नहीं किया तो लेटर क्या होगा, रिटर्न आ जाएगा। तो ये जो लेटर रिटर्न आएगा किसके पास आएगा, जिसने भेजा था। तो यहाँ पे रिटर्न एड्रेस में हम रखेंगे फ्रॉम, जहां से गया था उसका नाम। ओके ओके क्लियर। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद ऐड टू डॉक्यूमेंट में हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद पूछेगा वो कि do you want to save the new return address as the default return address. ये जो रिटर्न एड्रेस हम दिए हैं, क्या हम इसको यहाँ पे सेव करके रखना चाहते हैं? अगर रखना चाहते हो तो येस करना, वरना नो करना। हम येस कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो envelope का फॉर्मेट है वो जनरेट होके यहाँ पे आ जाएगा, जो कि हमें देखने को मिलेगा। ओके, ये envelope का फॉर्मेट है। तो ये जो envelope के फॉर्मेट में ये जो एड्रेस है, इस एड्रेस को हम हमारे हिसाब से क्या कर सकते हैं, envelope में जिस भी पोजीशन में रखना चाहते हैं उस पोजीशन में हम हमारे हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, जैसे कि हम यहाँ पे कर रहे हैं। ओके, तो envelope के देखो यहाँ पे फ्रॉम जो भेज रहा है उसका एड्रेस होता है, टू यहाँ पे उसका एड्रेस होता है। तो ये एक envelope का फॉर्मेट है। तो जब हम इसको प्रिंट करेंगे तो ये envelope के फॉर्मेट में क्या होगा, प्रिंट होके हमारे यहाँ पे प्रिंटर से निकल जाएगा और इसको हम इजीली क्या कर सकते हैं, envelope के फॉर्म में यूज कर सकते हैं। ओके, तो I think आप लोगों को समझ आ चुका है कि हम MS-WORD को यूज करके कैसे envelopes इजीली बना सकते हैं। पहले मेलिंग स्टेप में जाएँगे, उसके अंदर क्रिएट ग्रुप के अंदर envelopes का, envelopes कमांड का एक बटन है, उसमें लेफ्ट क्लिक करेंगे। लेफ्ट क्लिक करने के बाद वहाँ पे हमें वो डिलीवरी एड्रेस, मतलब जिसके पास भेजना है उसका एड्रेस, और जो भेज रहा है, मतलब अगर रिसीवर रिसीव ना किया तो रिटर्न किसके पास आएगा, फ्रॉम लिख के उसका एड्रेस देंगे रिटर्न एड्रेस में। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन था, उसमें क्लिक कर देना है हमें, और उसके बाद वो ऑटोमेटिकली क्या होगा, यहाँ पे envelope क्रिएट होके आ जाएगा। ओके, सो I think आप लोगों को समझ आ चुका है कि हम कैसे MS-WORD को यूज करके इजीली envelopes बना सकते हैं। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.